नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Fast Samachar में एक बार फिर। आज वुमेन्स डे पूरे भारतवर्ष में मनाया जा रहा है। हम आज वुमेन्स डे पर महिला थाना प्रभारी पूनम सविता जी के साथ हैं और आइए इनसे वुमेन्स डे पर विशेष चर्चा करते हैं। सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका पूनम सविता जी।
हाँ, नमस्ते।
आज जैसे वुमेन्स डे दिवस है तो आप पहले तो हम आपके बारे में जानना चाहेंगे कि आपने कैसे इस मुकाम तक आप पहुँचे कि आप अभी महिला थाने के प्रभारी के रूप में कार्यभार संभाल रहे हो। आपने स्टडी कहाँ से की या पहले तो आपका शॉर्ट में आप 1 मिनट का जीवन परिचय चाहेंगे आप।
सबसे पहले तो मुझे इस बात की खुशी है कि वुमेन्स महिला दिवस पे एक पुरुष मेरा एक इंटरव्यू लेने आया है, क्योंकि मुझे इससे खुशी होती है कि एक जब पुरुष द्वारा एक महिला को सम्मान दिया जाता है तो उसको उससे खुशी की बात कोई नहीं होती है। मेरी स्टडी की बात करेंगे तो मैंने एमकॉम फाइनल किया है और मैं शुरू से खेल के लिए बहुत सजग रही हूँ, तो मेरा खेल में बहुत अच्छा रहा है। और फिर मैंने सब इंस्पेक्टर की तैयारी की थी। फर्स्ट अटेम्प्ट में ही मैंने सब इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम क्लियर किया। जस्ट आफ्टर 6 ईयर मेरा प्रमोशन हो गया। पहले मैं भोपाल में रही हूँ। भोपाल में भी महिला सुरक्षा शाखा में भी मैंने 4 साल काम किया है। डेपुटेशन पे मैंने BPRND Delhi में डेपुटेशन पे किया है और EOW में मैंने 3 साल काम किया। टोटल 15 ईयर का मेरा कार्यकाल हो चुका है। अब मुझे इस समय महिला थाना प्रभारी shivpuri में काम करने का एक अवसर मिला है और सबसे अच्छी बात है मुझे इस अवसर में महिला संबंधी परेशानियों को मैं शॉर्ट आउट कर रही हूँ। ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मैं इतना बता दूँ कि हर महिला का सॉल्यूशन FIR ही नहीं होता है। कुछ सॉल्यूशन हम उसके साथ बैठ के, हम 5 या 10 मिनट बैठ के उसके कंधे पर हाथ रख के उसको गले लगा के जब हम बातचीत कर लेते हैं तो आधी समस्या वैसे ही ख़त्म हो जाती है। और दूसरी बात है कि हमारे ज़िले के हमारे जो पुलिस अधीक्षक महोदय हैं और हमारे जो कलेक्टर महोदय हैं, हमेशा महिलाओं की सजगता के लिए लेके हमेशा तैयार रहे हैं और उन्हीं के ज्ञानवर्धन से उन्हीं के ही कंटिन्यू जो उनका हमको ज्ञान मिलता रहता है कि आपको ऐसे कार्रवाई करना है, तो उनके ही हम आदेश का हमेशा पालन करते रहते हैं। और तीसरा, आप जानते हैं कि हमारे CM महोदय, माननीय CM महोदय हमेशा हर महीने या BC भी लेते हैं और हमेशा कई परिपत्र महिलाओं की जागरूकता के लिए आते रहते हैं।
लगातार देखा जाता है कि महिलाएं कई संस्थान ऐसे हैं, आपका भी विभाग ऐसा है कि आपको भी अपने स्टाफ के साथ में पुरुष के साथ काम करने का मौका मिलता है, तो उन महिलाओं को, आप बच्चियों को, छात्र छात्राओं को क्या संदेश देना चाहोगे जो मतलब ये सोचते हैं कि कब वहाँ पुरुष काम कर रहे हैं तो हम कैसे उनका सब बराबर ऐसे साथ दे पाएंगे, या फिर उनको कुछ हिचक महसूस होती हो ऐसी, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहोगे, क्योंकि आप भी जिस फील्ड में हो उसमें आप भी पुरुषों के साथ काम करते हैं।
मैं दो बात बोलना चाहूँगी।
एक तो आज के समय के हिसाब से सजग रहना बहुत ज़रूरी है। सजग रहें, जानकारी रखें और सुरक्षित रहें। ये तीन चीज़ों का हर जो माता पिता हैं उनको अपने बच्चों को सिखाना चाहिए। और दूसरा है संस्कार। संस्कार एक अपराध को ख़त्म करने में एक बहुत बड़ी कड़ी है। मेरा मानना है कि जो माता पिता होते हैं, संस्कार अपराध को अंकुश लगा सकता है। जैसे माता पिता होते हैं, माता पिता को हमेशा छोटे से ही आपके जो आपके पुत्र हैं, पुत्री हैं, उनको हमेशा संस्कार देना चाहिए कि हर रास्ते में जाने वाली हर लड़की एक सम्मान की हक रखती है। अगर हम बचपन से ही अपने बच्चों को, ख़ासतौर से जैसे कि हम बचपन में आपने देखा होगा माता पिता बच्चियों को बोलते हैं कि तुम्हें पराए घर जाना है, आपको काम सीखना चाहिए, आपको पढ़ाई भी करनी है। बालक से बोला जाता है कि आपको आगे कुछ अच्छा बनना है। तो ऐसे ही मेरा मानना है कि आज के समय को देखते हुए माता पिता को बचपन से ही जो बालक होते हैं और जो बालिका हैं उनको संस्कार में ख़ास तौर से ये देना चाहिए कि हमेशा बालिकाओं का सम्मान करो, क्योंकि बचपन में जो संस्कार दिया जाता है वो तहा ज़िंदगी तक आपके अंदर सहजा हुआ रहता है। तो आज अगर वुमेंस डे है तो मैं सबसे बड़ी बात सम्मान की बात करूँगी। हर माँ बाप को बचपन से ही अपने बालक को ये चीज़ हमेशा उनके दिल में डालना चाहिए कि हमेशा बालिका का सम्मान करें। और कहीं ना कहीं अगर ये चीज़ उनके अंदर है तो मुझे लगता है कि जब तक वो बड़े होंगे तो अपराध को वो रोकने के लिए भी खड़े हो जाएंगे। बहुत अच्छा लगता है जब सड़क पे कोई बच्ची जा रही है और उसके साथ कुछ घटना हो तो घटना ना हो या घटना हो तो उसमें एक बालक खड़ा होके उसको रोकने के लिए आगे आए।
लगातार आप जैसे महिला थाना प्रभारी के रूप में यहाँ पर shivpuri में कार्यरत हैं, लगातार घरेलू हिंसा के भी आपके पास कई केसेस आते हैं, तो आप किस तरह से उनको सॉर्ट आउट करते हैं और आप क्या कहना चाहोगे कि जिससे उन पर अंकुश पाया जा सके?
घरेलू हिंसा के केसेस अक्सर आते हैं हमारे महिला थाने में। तो घरेलू हिंसा के केस में सबसे पहले हम उसके परिवार को, पति को, उसके सास ससुर, उसके परिवार में जितने भी सदस्य हैं उन सबको बुला के हम काउंसलिंग ज़रूर करते हैं, क्योंकि उस चीज़ को, क्योंकि ये जो घरेलू हिंसा कहीं ना कहीं मानसिक और शारीरिक रूप से भी जुड़ी होती है, तो उसकी मानसिक स्थिति क्या है पूरे परिवार को समझाया जाता है। और कहीं ना कहीं हम जब उनकी अच्छी तरह से काउंसलिंग करते हैं तो अपराध पंजीबद्ध करने से रुकता है। लेकिन तब भी अगर हाँ इस तरीके का कोई सॉल्यूशन नहीं निकल पाता है तो हम विधिक सहायता लेके, कानूनी सहायता, विधिक सहायता लेके उसको कहीं ना कहीं हम पूरी तरीके से उसको न्याय दिलाने की कोशिश करते हैं।
तो देखा आपने, ये थी हमारे साथ महिला थाना प्रभारी पूनम सविता जी, जिन्होंने बताया कि महिलाओं के प्रति सम्मान किस तरह रखना चाहिए और महिलाओं छात्र छात्राओं को जो इस बारे में सोचते हैं कि उनको पुरुषों के साथ काम करने में दिक्कत आएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है, बराबर से उनको सम्मान मिलता है। ये खुद पुलिस डिपार्टमेंट में हैं और पुरुषों के साथ कार्यरत हैं और स्टाफ में भी हैं। तो बने रहिए Fast Samachar के साथ।